ओम शांति। आज की मुरली स्टोरी श्री कृष्ण के परम मित्र सुदामा पर आधारित है। श्री कृष्ण और सुदामा बचपन के दोस्त थे। दोनों सान्दीपनि ऋषि के आश्रम में पढ़ाई किया करते थे। जब दोनों बड़े हो गए तो दोनों अपना विद्या अभ्यास पूरा करके अपना अपना कारोबार संभालने चले गए। श्री कृष्ण गए द्वारिका के राज्य का कारोबार संभालने और सुदामा गरीब था, इसलिए उसकी एक गरीब कन्या से शादी हो गई। सुदामा को अनेक संतानें हुई, एक तो गरीबी और दूसरा बढ़ा हुआ परिवार। इससे तंग आकर एक दिन सुदामा की पत्नी ने उसको गुस्से में कहा कि आप अपने मित्र की महिमा करते नहीं थकते हो, आपका मित्र इतने बड़े राज्य का मालिक है, आप जाके उससे भेंट क्यों नहीं करते? अगर भेंट करोगे तो हमारे हालात कुछ तो सुधरेंगे। तो पत्नी के जोर देने पर सुदामा गए द्वारिका में अपने मित्र से मिलने। अब इतने बड़े महाराज मित्र को भेंट क्या दे? घर में केवल मुट्ठी भर चावल था, तो उसको एक पोटली में बांधकर बगल में दबाकर सुदामा द्वारिका के लिए निकल पड़े। जैसे ही अपने परम मित्र सुदामा के आने की खबर श्री कृष्ण को मिली तो वो आनंद विभोर हो गए। सर से मुकुट गिर रहा है, बांसुरी गिर रही है, पदरिकाएं गिर रही हैं, कुछ भी भान नहीं रहा, कुछ भी सुध-बुध नहीं रही। और वो अपने मित्र को प्रवेश द्वार पर ले गए और अपने सिंहासन पे बैठा दिया। और श्री कृष्ण को इतना प्रेम उभर के आया सुदामा पे कि उन्होंने सुदामा का पैर भी धुला और अपने जैसा स्वच्छ बना दिया। फिर उन्होंने सुदामा से पूछा, अच्छा ये बताओ तुम यहाँ किस कारण से आए हो? तो सुदामा ने संकोच के मारे बताया, नहीं मेरा इतना सब कुछ सम्मान कर दिया, अब गरीबी के बारे में बताना वो भी महाराज मित्र को शोभा तो नहीं देगा ना। तो सुदामा चुप रहा, उसने कुछ नहीं बताया। फिर कृष्ण ने पूछा, श्री कृष्ण ने, अच्छा तुम ये तो बताओ कि भाभी ने मेरे लिए क्या भेजा है?
तो वो भी सुदामा संकोच के मारे नहीं दे रहा था। इतने बड़े मित्र को मैं छोटा सा मुट्ठी भर चावल दूंगा, उसके महल में तो इतना उसके लिए रोज पकवान बनता है, ये मुट्ठी भर चावल से क्या होगा। तो सुदामा छुपा रहा था। तो श्री कृष्ण ने सुदामा से छीन लिया और बड़े खुशी से चावल के दाने खाने लगे। जब श्री कृष्ण चावल के दाने खा रहे थे तो उधर सुदामा के महल तैयार हो रहे थे और उसके पशुधन सहित सर्व सुविधाएं निर्मित हो रही थी। फिर जब सुदामा का जाने का समय आया तो वो द्वारिका से अपने गांव पहुंचा। उसने देखा, ये क्या, मैं गलत जगह तो नहीं आया हूँ ना, इतना बड़ा महल कहाँ से आ गया। फिर जब उसने अपने गांव वालों को और अपने परिवार को रेशमी वस्त्रों में देखा तो वो मन ही मन सारा खेल समझ गया कि श्री कृष्ण ने मेरे बिना कुछ कहे मेरी गरीबी को दूर कर दिया। और फिर सुदामा ने श्री कृष्ण पर धन्यवाद की बहुत वर्षा की। तो इस स्टोरी का आध्यात्मिक भाव है, शिव पिता परमात्मा गरीब निवासी। कोई बच्चा भावना से एक रुपया भी शिव पिता परमात्मा के यज्ञ में लगाता है तो शिव बाबा उसको उस एक रुपये का भी पदम गुणा रिटर्न देते हैं। इस जन्म में तो देते ही हैं, लेकिन भविष्य के एक एक जन्मों में भी देते हैं। शिव बाबा रुपये को, पैसे को नहीं देखते हैं, शिव बाबा भावना को देखते हैं। अच्छा, ओम शांति।